आप सबी दर्शकों का स्वागत है इस नहीं वीडियो में, आज हम चर्चा करेंगे इंडसिंट बैंक के बारे में अभी तक सेप्टमर 18 को जो प्रेशर नीचे को बन रहा है, क्या ये प्रेशर टंटिन्यू रहेगा और आगे अगले हफ़ते, यहां से क्या बैंक और नीचे जा सकते हैं, पर्टिक्लरी इंडसिंट बैंक में क्या मंडे को शॉर्टिंग का पॉर्चिंटी है पूरा विशलेशन करते हैं टेक्निकल बेसिस पर, और साथ में देखेंगे इसका चार्ट, इस वीडियो इस फ़र एड्यूकेशन पर बस उनली, चलिए सबसे पहले इसका चार्ट देखते हैं, तो देखें, सेप्टमर की स्रीज एक नेगेटिव नोट से शुरू हुई थ पर उमीद क्या रहेगी? कि हो सकता है, अब ये drift down होके अपने previous low के आसपास जाने की कोशिश करेगा, 591 के आसपास जाने की कोशिश करेगा यहां से, तो थोड़ा setup negative लग रहा है इसका, अगर निफ्टी की बात की जाए तो बड़ा 15 मिनट में 100 पॉइंट का गिरावट जो कि एक अच्छा साइन नहीं है, हो सकता है, ये इस लेवल को 540 की लेवल को भी तोड़ दे, अगर नीचे गिरने लगा तो, मेकडी ने अलड़ी क्लिरली पिछले 7 दिनों से, सेल सिगनल जनरेट किया हुआ है, जिसके चलते हुए, अभी हाँ पर शॉटिंग अपोर्टिंटी क्लियर बन रही है, शॉट टम के लिए एक वीक पैटन बन गया है, प्लीज कंसल्ट ये फैनेंशल एडवाइजर, नेगटिव बाइस है, शॉट टम के लिए जैसा भी दिखाया आपको, टेलिग्रम चैनल पर भी है, आप जाहें जॉइन कर सकते हैं, इंडसिन बैंक का आप मंडे को 617 पर बेच सकते हैं, 622 का स्टॉप लॉस रखेगा, हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी के एक्टिव इस प्रिवाइड करते हैं, आप चाहें तो यूस कर सकते हैं, इंट्रडे ट्रेडी के वेसिस पर, और इसका टागेट जो है, हम अभी के लिए 600 और लगा रहे हैं, आप अपनी मर्जी से जो आपको ठीक लगे देख सकते हैं, अगर पढ़ना आपका objective, आपको learn करना objective है, तो देखे, यहाँ पर हम लोग mean के आसपास आगे, तो mean से जब यह नीचे निकलेगा, तो हो सकता है, तेजी से भी गिरे, हो सकता है, यहाँ से bounce back भी करे, तो कल का जो मंगल में हो, जै हिंद, जै भारत!